एक बार की बात है जब एक अजीब सा जानवर आ जाता है और वह भाग रहा होता है तो वहाँ पे सारे बच्चे देखकर परेशान होते हैं और सोचते हैं, ये कैसा जानवर आ गया है, ये तो बड़ा अजीब सा दिखता है। और वह अजीब सा जानवर ज़मीन पे जब अपना मुँह मारता तो वहाँ से मिट्टी हिल जाती, पूरी धरती हिल रही थी। वो अजीब सा भयानक जानवर था। उसके साथ एक छोटा सा बच्चा भी आया था। अब जंगल के सारे जानवर ये सोचते थे कि हरे रंग का जानवर आखिर आया कहाँ से। गाँव के बच्चे सुबह होते ही घुड़सवारी करके उसको देखने के लिए निकल पड़ते। सारे घर के बच्चे निकल जाते और घर वापस आकर सो जाते थे और सुबह की तैयारी करके घोड़े से कह देते, अब सुबह मिलेंगे और फिर उस अजीब से जानवर के पास चलेंगे। उसके साथ एक छोटा सा बच्चा था, वह बड़ा दिखने में अजीब सा था, लेकिन वह छोटा सा बच्चा उस अजीब से जानवर के साथ ही खेलता था। हर समय उसकी नकल उतारता, उसी के साथ रहता और उस अजीब से जानवर के बाद पीछे पीछे बहुत सारे भयानक से जानवर आ जाते हैं। वह उनके साथ ही रहता है। अब यह बात सोचने पे मजबूर कर देती है कि आखिर इन जानवरों को इस जंगल से कैसे भगाया जाए। पूरा शहर उस जानवर से परेशान था, लेकिन उस बच्चे को देखकर लोग कहते थे कि ये छोटा सा बच्चा कैसे रह सकता है इस भयानक से जानवर के साथ, इसको तो वो कुछ नहीं करता है, आराम से उसके साथ रहता है, खेलता है, कूदता है, तो यह जानवर उस बच्चे के साथ क्यों कुछ नहीं करता है, हम लोगों को क्यों परेशान करता है। तो कुछ लोग गाँव के सोचते हैं, चलो रात में उस जानवर के पास जाया जाएगा। गाँव के जो सबसे बड़े मुखिया थे उनके पास यह बात पहुँचती है। सारे लोग पहुँच जाते हैं और कहते हैं, मुखिया जी, इस गाँव में बहुत ही भयानक सा जानवर आ गया है, कृपया करके उसको बाहर कैसे भी भगाने की तैयारी कीजिए। फिर वह मुखिया कहते हैं, चलो ठीक है, अभी के लिए तुम लोग अपने अपने घर जाओ, सुबह होगी तब देखते हैं हम लोग क्या कर सकते हैं। वह सभी लोग अपने घर चले जाते हैं। फिर सुबह होती है और फिर वह बच्चे उस जानवर को देखने के लिए पहुँच जाते हैं, लेकिन वह जानवर उनको दिखाई नहीं देता। वो सारे बच्चे इकट्ठा होकर खेलने लगते हैं। वह जानवर सब जब रात होती है, सारे इकट्ठा होकर आसमान के नीचे आग जलाकर बैठते हैं। वो हरे रंग का जानवर भी उन भयानक जानवरों के साथ रहता था, लेकिन उसको किसी से डर नहीं लगता था। छोटे छोटे बच्चे हँसते खेलते कूदते उस जानवर के साथ रहने लगे। उस जानवर ने उन बच्चों को परेशान करना छोड़ दिया। अब वह उसे परेशान नहीं करते। गाँव के सारे लोग बहुत खुश थे कि ये बड़ा अजीब सा जानवर हमारे गाँव में आ गया, लेकिन इसने कभी किसी को कोई खतरा नहीं रहा। गाँव के राजा थे, उनके पास ये खबर पहुँचती है, जो जानवर हमारे गाँव में आया था वह बहुत ही अच्छा है, वह ने उस जानवर ने किसी को भी परेशान नहीं किया, ना ही किसी को घायल किया। अब पूरे गाँव में बहुत ही खुशी की लहर दौड़ पड़ती है। सारे लोग घूमते फिरते, नाचते, शहनाइयाँ बजती हैं और लोग अपने काम में लग जाते हैं। उनके मन से चिंता निकल जाती है कि वह जानवर हम लोगों का कुछ गलत करेगा हम लोगों के साथ। राजा कहते हैं, अब हम मैं ही उस जानवर का कुछ करूँगा, तुम लोग चिंता मत करो। गाँव वाले लोग, तुम लोग आराम से रहो। वह जानवर अगर कुछ करता है तो हम उसको पकड़ के कैद खाने में डाल देंगे, फिर वह हमारे गाँव का कुछ नहीं बिगाड़ पड़े, बिगाड़ सकेगा। एक छोटा सा बच्चा दौड़ता हुआ कि मैं भी उस जानवर से मिलूँगा। बच्चों, मेरी कहानी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे की कहानी सुनने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। Bye bye.